महल निसक्खन रह गए वासा आया तल गोरां सेने माणियां बैसन रूहां मल प्रीद केंदे ने महल बनाये सन महल दे उपर रमांगे चो बारियां चो एते थल्ले आगए महल दे कबर दे चले महल दे उपर खड़े महल निसक्खन रह गए वासा आया तल गोरां सेने माणियां बैसन रूहां मल उच्छे उच्छे महल बनाये उच्छे चो बारे चले नाये पर यते कबर दे चले गए थल्ले चले गए महल दे खाली दे खाली रह गए जीवन दा लक्ष ए नहीं बहुत गैरी नीव खड़ाईए बड़ी सोणी छत मंड़ बड़ा सोणा जो है महल बड़ाये हां दे पुरानत समे दे च्छे मार कंड़ा नाम दा इक रिशी होया है कि नहीं बड़ी वड़ेरी उमर दा सी और मनुक हो सगदा है एक पांच छे सादी होईने बाबा लचमन सिंग गुजर गए एथे आंदे आंदे संदा सो ये बाबा अतर सिंग नालवी रहे संग बाबा सुंदर संग अली बेगा बाबा दरशन संग कुली वाले ओ भ है आजय दरखे ए घ डृष होया इस प्री मुझे डालव कि पर है लुट है ट है मस्हूर माशूर सैर राते रातनों जिधे सोन उपा चाता करके सोन को कि ज अढिसा नदेर चाता करके सोन नंदें अभ प्र फैंच शॉनर मों देसे नहीं सोना जमीनते से अन्दाजने में बड़े कुछी वाले ने अना बाले मेनु बड़ा कुछ जो है दसे, खेलंगे उधो ये जवान सान हों, तो उंटे नादी उमर कम से कम 120 साल तो ज्यादा होनी चैने इस चार-पंच साल होएने गुजरे और पैदल चल दे सन और बड़े पाजके चड़ दे सन शरीर बिलकुल ठीक नेतर बिलकुल ठीक कन्ना दी सरोग बिलकुल ठीक कुवत जोयाई वो भी बिलकुल जो है ठीक सी उन्दी किसे किसे दी सरीर के सादना इस दान दी मारकंडा रिशी उमर करके सौ साल तो टपे ओयाई थी बड़ी लंबी उमर दा ए मालक और इने एक कखांदी इज कहलो चतरी बनाई हो इसी कखांदी चतरी धुपदे जो बैठा है ओई चाता बारश आगई है ओई तिनकें दी चतरी सिर्थे रख लेड़े जद कोई उसनों वागे है कोई पक्की किदरे कुल्ली बनाले तिकें नेगे कच्ची कुल्ली नुकी पक्की कुल्ली जड़़े बस ओई तिनकें दी चतरी सिर्थे रख लेड़े जिस मार कंडे दी उमर इतनी लंबी इतनी लंबी लेकन शरीर दी पकड नई सी ति जड़ पकड नई सी ति शरीर दा उसने कोई पसारा भी ना की था किसे पसे ना की था नाम देव समझांदे है सीमत जहीं तेरी जिंदगी अन्ने लंबे चोड़े पसारे और सीम जिस दे कुल जिंदगी सी उन्ने अपना मान नहीं पसारे या एक तिनकेंदी छत्री देच सारी जिंदगी उसने बितीत कर लई सारा जीवन उसने कट ले हंच हमरो करता राम सने ही ओ जो मेरा मालक है राम मेरा सने हूं उसनाल है मैं यादां दी डोरी उसनाल जोरी है जो सदीवी जीवन है परम जीवन है परम धन है परमातमानों ही कहिए देन परम धन परमातमानों ही कहिए देन परम जीवन परमातमानों ही कहिए देन परम परारत ओ मेरा मालक है ओ जो राम मेरा मालक है मेरा सने हूं उसनाल जोड़े है मेरा प्यार हूं उसनाल मने है काहिरे नार गर्ब करता हो मिन्स जाए तूठी देही ऐ मनुक इस जूठी देई दा हंकार करके लोग वाशना ते हंकार देच बिर्थ सारा जीवन क्यों बदीद करना जाए ना बदीद करें ते जूठी देई अज है ते कर लेंगे जूठी तो मुराद मिथे जूठी तो मुराद अपवित्र है एक निक अपवित्र है धन गुरु नानिक देव जी महराज दस दे ठीक है जिवे कमल दे भुल्दियां जड़ां चिक्कड दे चौनियन है वो जगमगांदी होई जोग इसे ही मेले तन दे अंदर है इसे ही मेली काया दे अंदर है पर ओ निरले है यह कितनी जूठी है कितनी मेली है गुरु नानिक देव जी महराज दप्रमान अन देवता पानी देवता बैसंतर देवता लोण यह सारे दिवे शक्ती रख देने शरीर्दी पालना इनाना लोण अन है पानी है लोण है फिर भोजन बनाया जैंद है अगन देवता है अन देवता पानी देवता बैसंतर देवता लोण पजवा पाया घृत ता हुआ पाक पवित्र पजवा ध्यो पाया गया ते पवित्र भोजन बन गया पाक कैने ने भोजन नो पाक सालरसोई घर पाक भोजन ता हुआ पवित्र भोजन बन गया पाक कैने जैंद है इस अपवित्र तन देचपाया गया ओ पवित्र भोजन जो देवतेयां दे संजोग नाल बने पानी देवता आन देवता अगन देवता लोणते गयो इस सब देवते ने दिवेशक्ती रख देड़ा इना दे संजोग नाल बड़ा संदर ते पाक पवित्र भोजन बनेया पर पापी सेम तन गड़ेया इस अपवित्र तन देच पाया गया थुक्का पईया ते शरीर देविच जो कुछ ए हो जानदा है इनू फिर देखिये ते घरना पे घरना पे इक पाणी नू तन मेला कर देंदा है आननो भी मेला कर देंदा है गयो नू मेला कर देंदा है लोन नू मेला कर देंदा है सब कुछ मेला ही हो जानदा है अपवित्र हो जानदा है इस पवित्र अपवित्र हो जानदा है ये तन इतना अपवित्तर है कि हर चीज नोँ अपवित्तर कर देए। पंड़त गुलाव सिंग जी महाराज ने एक बड़ा संदर चंद लिखे हैं। मनुख ये किदरे परबावत होंदा है। किसे दे नैन नक्षो ते किसे दी खलडी तो, सिकन तो। ते जी खलडी दे अंदर थोड़ी चाहत मारें। इननु केनन दे लम्मी नदर ने आदे। अगर द्रिष्टी गैरी है। पंड़त गुलाव सिंग जी महाराज दा चंद निरमले संतो इने। बहुत सारे उनने टीके लिखे संते बहुत सारे उनने ग्रंत। किदरे एक युगती जिन्नु अपने सुअपन ते बड़ा मान सी नक्चो मेल निकली। ते ढंग नाल उने सवारी ना उतारी ना इंज हाथ फेर लेता। हाथ दे फेर देया नक्दी मेल सारे मौटे पढ़ गे। ते पंड़त गुलाव सिंग जी महाराज लिख दे ने ए मलमूत कसूत सबोकुन और सलेखन भाजन वारी नाक की मेल जबैनिक से और नाएं संभार सो पोच उतारी। नक्चो मेल लिकली संभाल के उतारी और नाएं संभार सो पोच उतारी। तो मुख चंद कहे जहें को जनु केंदा सी चंदर मुखी ए चंदर मांदे समार। अत्यंद खुबसूरत चेरे। तो मुख चंद कहे जहें को तब नाहें नहार सके वहो नारी। पिख रंचक मेल गिरान करे सठ जानत नाएं अहे कच सारी मूरक जान दैनी सब कुछ एई ये सरीर हो रहे गुरवानी फिर इंच कहें दिये बिष्टा अस्त रकत परेटे चांग भगत कवीर इदेही की है बिष्टा अस्त हडियां अस्तियां हडियां बिष्टा अस्त है रकत परेटे चांग लगू है मास है हडियां है ते मेल है दुरगंद है इद्युती प्रमात्मा ने ए खल्डी दा कपड़ा पा देता है चोला पा देता है कपड़ियां देच, मास नू ढग देटा है, फोन नू ढग देटा है, हडियां नू ढग देटा है, दुरगंदी नू ढग देटा है, मेल नू ढग देटा है, विस्टा अस्त रकत परेटे चां, वो इस उपर ले रखेयो गमान, तेनू इस काया ते मान है, गंदगी ते, हड पिरियां थे, मास थे, खून थे, चलत कत टेडे टेडे, इतना अकड की क्यों चलता थे? धन दे, मां दे, नालनल, सरीर के जो बन दा, बड़ा भारी मां है.